सर्प और फाइल आश्चरे के क्रम में एक सर्प एक शस्त्रकार की दुकान में घुसाया जैसे ही वहाँ फर्ष पर फिसला उसने महसूस किया कि उसकी तवचा वहाँ पड़ी एक फाइल से चुप गई है गुसे में उस पर पलट गया और उसमें अपने नुकीले दान्त दालने की कोशिश की लेकिन वह भारी लोहे को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सका और जल्द ही अपने क्रोध पर काबू पाना था कहानी का शिक्षण है बेसुत पर वार करना बेकार है पर नहीं कोशिश कोशिश के बेकार है